एक ब्राम्भन के साथ पुत्र थे और विरावती नाम की एकलोती पुत्री थी. साथ भायों की अकेली बहन होने के कारण विरावती सभी भायों की लाड़ी थी और उसे सभी भाय जान से बढ़कर प्रेम करती थे. कुछ समय बाद विरावती का विवाह के सी ब्राम्भन युवक से हो गया. विवाह के बाद विरावती माई की आई और फिर उसने अपनी भावियों के साथ करवा चौत का व्रत रखा लेकिन शाम होते होते वह भूक से व्याकुल हो थी. सभी भाय खाना खाने बैठे और अप भूक प्यास से व्याकुल हो थी है. विरावती की ये हालत उसके भायों से देखी नहीं गई और फिर एक भाय ने पीपल के पेड़ पर एक दीपक जला कर चलनी कियोट में रख देता है. दूर से देखने पर वे हैसा लगा कि चांद निकलाया है. फिर एक भाय ने आकर वि टुकडा मुह में डाला है तो उसे चीका गई. दूसरा टुकडा डाला तो उसमें बाल निकलाया. इसके बाद उसने जैसे ही तीसरा टुकडा मुह में डालने के कोशिश की तो उसके पती के मृत्यू का समाचार उसे मिल गया. उसकी भाभी उसे सच्चाई से अवगत करात कि उसके साथ ऐसा क्यूं हुआ। करवाचोत का व्रत गलत तरेकर से तूटनी के कारण डेवता उससे नाराज हो गए है। एक बार इंद्र देव की पत्मी इंद्रानी करवाचोत के दिन धर्ती पर आए और वीरावती उनके पास गई और अपने पती की रक्षा के लिए प्रात्ना की। देवी इंद्राणी ने वीरावती को कूली श्रध्या और विधी विधान से करवा चौत का व्रत करने के लिए कहा। इस बार वीरावती कूली श्रध्या से करवा चौत का व्रत रखा। उसकी श्रद्धा और भक्ती देकर भगवान प्रसंद हो गए और उन्होंने वीरावती सदा सुहागन का आशिरवात देते हुए उसके पती को जीवित कर दिया. इसके बाद से महिलाओं का करवा चौत व्रत पर अटूट विश्वास होने लगा.